हम जान लेते हैं आप अपने PayPal अकाउंट को कैसे Create कर सकते हैं दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख रहा है मेरा जो Redmi Y1 फोन है इसके अंदर मैं पहले से ही अपना PayPal अकाउंट create कर चुका हूं जो कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, हमारा यहाँ पर PayPal अकाउंट बिल्कुल कुरी तरह से रेडी है, जिसके दुआरा मैं अपने bank account में भी पैसे मगवा चुका हूँ, अब हम यहाँ पर अपने दूसरे मुगाईल में एक PayPal का नए अकाउंट create कर लेते हैं, इसके लिए दोस यहाँ पर अपने mobile को desktop mode में कर लेते हैं, अब दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको यहाँ पर search करना होगा PayPal sign up, जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर PayPal sign up क्लिक करेंगी, तो आपके सामने यहाँ पर PayPal की सबसे उपर website आ जाएगी, तो आपको यहाँ पर एक बार click करना है, और दोस्तों आपके सामने PayPal की website यहाँ पर खुल जाएगी, अगर आपका पहले से ही PayPal account है, तो आप यहाँ पर login पर click कीजिए, अगर आप नया account create करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर sign up पर click कीजिए, अगर आप चाहें तो आप यहाँ से भी sign up पर click कर सके हैं, sign up पर click करने क यहाँ पर आपको दो option मिलते हैं, तो मैं यहाँ पर sign up पर click कर लेता हूँ, और उसके बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आजाएगा, उपर की तरफ आपको लिखा हुआ दिखाए देगा फोर सोपर और नीचे आपको दिखाए देगा फोर तो मैं आपसे यहाँ पर यही recommend करूँगा, आप सबसे पहले number पर इसे click रहने दीजे और यहाँ पर next पर click कर दीजे, उसके बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके का interface आजाएगा, आपको यहाँ पर सबसे पहले अपनी country select करनी होगी, उसके बाद आपको Gmail ID भी डाल लिए है, और मैंने यहाँ पर अपना password भी डाल लिया है, अब आपको यहाँ पर continue पर click करना है, उसके बाद आप यहाँ पर अपना password save करना चाहते हैं, यानि कि अगर आपको दोबारा password ना डालना पड़े तो आप यहाँ पर save पर click कर सकते हैं, और अगर आपके पास फुछ इस तरीकी का इंटरफेस आया, I am not robot, तो आप यहाँ पर एक बार क्लिक कर दीजिए, और दोस्तों उसके बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीकी का इंटरफेस आ जायेगा, यहाँ पर आपको अपनी पूरी State में है और आपको अपना पिन कोट दालना है और आपको उपना Making कद नाम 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 ना हो नहीं तो आपका PayPal account ठीक से kाम नहीं करेगा इसलिह दोस्तों इस बात का खास ज्यान रखें आप homem पर मीडिल में डाला जोकि आपके पेंट कार्ड दालें जोकि Алекс आपके Pen Card में हो तो जैसे कि आप यहां पर देख रहे हैं मैंने यहां पर seat पूरा form भर लिया है और उसके बाद को यहाँ है यहां पर Re- 39 क्रेट कर देना है उसके बाद लाएम साभष क्रेट इस तरीक जिस्जज़ लुड़ नहीं ही But अगर आप इसमें credit card नहीं डालोगे तो भी आपका account ठीक से काम करेगा credit card दोस्तों उन लोगो के लिए होता है जिनको किसी दूसरे को पैसे बेजने होते हैं लेगिन अगर आप online काम करते हैं आपको पैसे बंगवाने हैं तो आपको credit card की कोई ज़रुत नहीं है और आपको यह my card later पर एक बार click कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ पर yes कर देना है उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर करना क्या होगा आपको यहाँ पर एक बार या तो आप यहाँ पर go to your account पर click कर सकते हैं या फिर एक बार आप यहाँ पर my people पर click कर सकते हैं तो मैं यहाँ प पर confirm your email पर click किया तो आपके सामने इस तरह के इंटरफेस आ जाएगा यानि कि दोस्तों इसका मतलब यह है आपके email id पर एक mail जाएगा और वहाँ पर आपको उसे accept करना होगा ताकि आपका email confirm हो जाए और उसके बाद आपको करना क्या होगा आपको यहाँ पर यह तीन notification दिखाए देंगी पहला notification आपको GST का दिखाए देगा जिसे आप ignore कर सकते हैं यह जरूरी नहीं है और आपको यहाँ पर अपना जो दूसरा notification है आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करना है और नीचे की तरफ आपको यहाँ पर अपना address दिखाए देगा आपको यहाँ पर अपना address सेट करने के बाद यहाँ पर इसे submit कर देना है और दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद आपके सामने यहाँ पर आपको यहाँ पर pen card पर click करना है और आपको यहाँ पर अपनी pen card की photo कीचने के बाद upload करके इसे submit कर देना है उसके बाद आपको यहाँ पर इन्हें address proof देना होगा address proof में दोस्तों आपको यहाँ पर select document पर click करना है और आप यहाँ पर अपना driving license या आधार card कार्ड या फिर पासपोर्ट या फिर आपके पास इन सभी में से कोई साफ भी एक दोकूमेंट्स हो आप अपर स्लेक्ट कर दीजै जैसे कि मैंने यहाँ पर आधार कार्ड सेलेक्ट किया तो आप यहाँ पर आधार कार्ड कीचने के बाद अपलोड कर दीजिए और उसके बाद आपको यहाँ पर प्रूप बैंक पर क्लिक करना होगा जैसी आप यहाँ पर प्रूप बैंक पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर स्लेक्ट डोकुमेंट पर क्लिक करना है और आप यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट पर क्लिक कीजिए और उसके बाद आप यहाँ पर अपनी बैंकी पासबूक का फोटो कीच के अपलोड कर सकते हैं लेकिन आपको यहाँ पर एक बात का और ध्यान रखना है मैकस्मिम 2MD से आपकी फोटो उपर ना हो उसके बाद आपको यहाँ पर परपरस कोड पर क्लिक करना है जैसे ही आप यहाँ पर परपरस कोड पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाए देगा आपको यहाँ पर इन्हें बताना होता है जो आपके पैसे आ रहे हैं वो किस तरीके से आ रहे हैं तो आप यहाँ पर इन में से कोई एक चूज़ कर सकते हैं मैं अगर यहाँ पर अपनी बात करूँ तो मैंने यहाँ पर कौन सा चूज़ किया था वो मैं आपको बता देता हूँ तो दोस्तो मैंने इसमें यहाँ पर चूज़ किया था P082 Software दोस्तो मैंने हाँ पर अपने केस में यही स्लेक्ट किया था क्योंकि मुझे सोफ़्ट वेर से ही अर्णिंग आ रही है है फिस्टार और के वाई अगर आप भी एप्लिकेशन से अर्म करके इससे पैसे मुझाना चाहते हैं तो आप भी यही स्लेक्ट कर सके हैं और आपको एक एड़ बैंक पर क्लिक कर सकते हैं और इसके बाद आपको यहां पर नेक्ट करना है और इसके बाद आपके सामने यहां पर एड़ है जो कि इसमें मैंने भी कर दी यहाँ पर आप अकाउंट नंबर डालने के बाद और आई एफसी कोड़ डालने के बाद तुरंट कंटिन्यू कर देते हैं लेकिन आपको यहाँ पर अपना बैंक डालने के बाद और IFC code डालने के बाद यहां पर I don't have my IFC code पर क्लिक करना है और उसके बाद आपकी सामने यहां पर कुछ इस तरीक एक अटरफेस आ जाता है आपको यहां पर अपना state select करना होता है आपको यहां पर अपनी city select करनी होती है और उसके बाद आपको यहां पर अप आपको में दो होटब हमाउंट बैज है जैसे कि मैं आप आपको अपने दुसरे मुबावाएल में दिखा देता हूँ क्ट रेके हों दोस्तों मेरे केस यहाँ पर जैसे की आप देख रहे हैं मुझे यहाँபर टारब से चोटी-चोटी आप उसके बाद यहाँ पर इसमें वो भर दीजिए दो छोटी अमाउंट और उसके बाद आपका bank account confirm हो जाएगा और दोस्तो उसके बाद आप अपने PayPal account से पैसे transfer कर सकते हैं और दोस्तो अब मैं यहाँ पर आपको अपना वो account दिखा देता हूं जो कि मैंने complete कर रखा है और म मैंने Одक刚 Weight transfer किया हैं और एक हम करने दो बार अपने bank account में ट्रासफर किया हैं और दोस्तों इसका मैं पूर्रू भी दिखा देता हूँ आपको मैंने लश्च बार दो 1डलर अपने bank में nat rste अक मैं की तरब से आपको zam represent हमोट buff कर लिया है और दोस्तों जैसे की आप यहाँ प पास आ चुके हैं बस दोस्तों अगर आप ये सभी प्रोसेस फोलो करेंगे जो कि मैंने आपको बताया है तो इंशालला आप ठीक से अपना पेपल अकाउंट बना पाएंगे और अगर आपका कोई पेपल से सवाल या सुझाव रहे गया हो कुछ आपकी समझ में नहीं आ गया कि बाद डिए को से तंगया है अगर